तो हेलो गाइस मेरा नाम है पुनित सिंग and you guys know me from my youtube channel before you buy जहां मैं चीज़ों को मंगाता हूँ online और उसे unbox और review करके बताता हूँ कि वो product आपके वर्थ है या नहीं तो आज मैं बेवकूफ के कुछ product को review करने वाला हूँ बताओंगा वो कैसे हैं वर्थ है कि नहीं तो product को review करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूँ अब बेवकूफ अपने app पे अलग-अलग campaigns चलाता रहता है अगर आपको नहीं पता तो उन में से कुछ है design of the day, color of the month, fabric of the month, then बेवकूफ collaboration, बेवकूफ regional t-shirt, बेवकूफ bazaar and वगेरा वगेरा तो उनी में से मैंने कुछ products को मंगाया है, तो सबसे पहला product बेवकूफ collaboration में से है, अब बेवकूफ ने अलग-अलग studios के साथ collaborate किया हुआ है, जैसे कि Marvel हो गया, Tom and Jerry हो गया, DC Comics हो गया, Looney Tunes हो गया and वगेरा वगेरा तो बेवकूफ collaboration में मैंने मंगाया है ये slider, जिसे हम चपपल भी कहते हैं, देसी बाचा में, और आप देख सकते हैं, यहाँ पे Jerry का print है, Tom and Jerry का collaboration है, और यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं, कि बेवकूफ की branding की हुई है, और पीछे अगर आप देखें, तो यहाँ पर size लिखा हुआ है 10, जो की मेरा 10 size है, तो मैंने वही मंगाया, और most importantly, यह made in India product है, और details के बारे में बता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, कि इधर यहाँ पे 2 layer है, एक तो आपको इधर उपर rubber layer मिल जाती है, जहाँ पे Jerry printed है, साथ ही साथ अंदर यहाँ पे cloth material लगाया हुआ है, अगर यहाँ पे rubber layer होती, तो हमारा pair चिपचिप हो जाता, पूरा sweaty हो जाता, बट यहाँ पे कपड़े का एक layer दिया हुआ है, so that यह skin friendly रहे, और अगर आप thickness देखेंगे, तो thickness भी काफी अच्छी दी हुई है, and यहाँ पे groove भी दिया है, because हमारे pair का majority part of weight यही पे पड़ता है, तो यहाँ पे अच्छा सा groove भी दिया हुआ, and then दूसरा यहाँ पर भी काफी अच्छा सा groove दिया हुआ, यहाँ पे देखेंगे, तो leg के front part में भी काफी अच्छी grooving दी हुई है, यहाँ पे toe के लिए, और यहाँ पे leg fingers के लिए काफी अच्छा सा groove दिया हुआ है और अगर इसके durability के बार में बात करूँ तो एक सेकंड यह देखो यह मैंने एकदम अच्छे से इसको मरोड के रख दिया है but still इसने अपनी shape retain कर ली और भी मैं मोड देता हूँ but still it is good product अब इसकी पेसिंग तो बहुत अच्छे से की हुई है but finishing में थोड़ा सा यहां पे glue आपको बाहर दिख जाएगा but ठीक है इतना कोई पैरों पे गौर से नहीं देखेगा तो यह चीज हम avoid कर सकते हैं बाती मैंने इसे कितने में मंगाया तो यह मैं आपको थोड़ी देर बाद में बताता हूँ अभी चलते हैं second product की तरह अब next product की जो category है वो है बेवकू बजार अब बेवकू बजार is simply like an Amazon अब Amazon क्या करता है कि वो एक platform प्रोवाइड करता है अलग-अलग brands को अलग-अलग brands Amazon पे अपने products बेचते वैसे ही same बेवकू बजार भी है बेवकू बजार अलग-अलग brands को platform देता है कि वो अपने product बेवकू प्लैटफॉर्म पे बेच सके तो उनी में से एक product है campus sutra का यह sweatshirt यहां पे आप देख सकते हैं campus sutra का tag लगा हुआ है blue color का sweatshirt है और अगर price की बात करूँ तो यहां पे आप देख पा रहे होगा अगर camera focus कर पा रहा है तो 1300 लिखा अगर नहीं कर पा रहा है तो मैं इसकी photo डाल दूँगा यहां पे आप देख सकते हैं कि 1300 दिख रॉस्ट्रिंग मिल जाते हैं देन पूरी sweatshirt क्लेन है कुछ ज्यादा डिजाइन विजाइन नहीं है एकदम blue color है और फिर देन वहां पे आपको campus sutra का logo मिल जाता है और यहां पे आपको kangaroo pockets मिल जाते हैं और अगर sweatshirt के अंदर का भी material में आपको दिखा हो तो यह भी काफी काफी अच्छा सा पैलवेटी टाइप बुलन है काफी अच्छा सा skin friendly लग रहा है बस एक ही चीज की problem है कि यहां पर नीचे जो stitching देख रहे हो वह मुझे काफी uneven सी लगी हाला कि stitching काफी अच्छी है अंदर से मैं आपको दिखा हो तो stitching double stitching की हुई है stitching में कोई problem नहीं है बट stitching के तरीके से problem है और यह नहीं कि मैंने मतलब अच्छे से रखा नहीं है इसलिए आपको ऐसा लगा यह देखे आपको थोड़ा शायद uneven लग रहा होगा बस यही एक problem है बाकी तो और sweatshirt में कोई problem नहीं दिखिए मुझे काफी अच्छी sweatshirt लगी है material भी इसका काफी अच्छ है बस और इसमें कोई problem नहीं है अब next category की बात करें तो next category है design of the day and design of the day में से मैंने मंगाई है यह t-shirt अब t-shirt के बारे में बात में बात करते हैं design of the day के बारे में आपको बता देता हूँ अब design of the day बेवकूफ का बहुत ही special campaign है इसमें क्या होता है कि हर दोपे सीन बजे ही यह लोग नए design की t-shirt आपको provide करते है and that too only for Rs.260 अब यहाँ पर एक tip है आपके लिए कि अगर आपको design पसंद है तो उसे उसी वक्त तुरंत आप उसे buy कर लीजे because आगे का पता नहीं कि कब आपका stock out हो जाए आपके size का तो चलो अब बात करते हैं T-shirt के बारे में तो T-shirt कुछ ऐसी दिखते है यहाँ पर आपको front में design एक मिल जाता है बस और बाकी पूरी T-shirt plain है और T-shirt में teaching की हुई है जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं अब यहाँ पर T-shirt के print quality के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर देखे मैं इसको literally scratch कर रहा हूं अपने nail से एकदम अच्छे से रगड रहा हूं बट प्रिंट को कुछ नहीं हो रहा प्रिंट जैसे का तैसे ही है मैं आपको इ अच्छी आप इसे जरूर consider कर सकते हैं अब as usual बेवकूफ हमेशा अपने T-shirt के साथ कुछ ना कुछ freebie देता ही रहता है कस्टमर्स को तो यह T-shirt के साथ भी मुझे यह freebie मिली है जैसा कि आप यहाँ पे front में देख सकते हैं आज कुछ तो बहुत होगे तो ऐसा एकदम अच् की काफी अच्छी है चली आप इसको रखता हूं नीचे और अब आपको बताता हूं कि जब यह सारे प्रोडक्स आप पहनोंगे आप पे कैसे लगेंगे एक लुक का आपको आइडिया दे देता हूं अब डिलिवरी टाइम की बात करूं तो तीनों ही प्रोडक्स मैंने 24 नवंबर को मंगा लिये थे जिसमें से स्लाइडर्स मुझे सबसे जल्दी मिले थे तीन दिन बाद 27 नवंबर को ही मिल गए थे then sweatshirt मुझे मिली 28 नवंबर को और 30 नवंबर को 6 दिन बाद मुझे यह design of the day की टी शिर्ट मिली तो overall on average हम कह सकते हैं कि delivery time ठीक है ज्यादा अच्छा भी नहीं है ज्यादा बुरा भी नहीं है और यह design of the day की टी शिर्ट 260 रूपीज की मंगाई तो total इसका होता है 1490 रूपे के करीब तो मुझे यह काफी अच्छे लगे prices मतलब जादा भी कोई महेंगे नहीं है इतना ठीक है वर्त है पैसा वसूल है बट वाट इफ अगर मैं आपको कहूं कि आप अभी थोड़े और पैसे बचा सकते हो बाई सब कोई अच्छा लगता है अपने पैसे बचाना तो वह बताता हो कैसे तो यहाँ पे आप देख र है जिन्होंने ट्राइब मेंबर्शिप ली हुई है अब ट्राइब मेंबर्शिप क्या है ट्राइब मेंबर्शिप वह है जैसे एमेजोन की प्राइब मेंबर्शिप कैसी है जो आपको अलग-अलग बैनेफिट देती रहती है तो वैसे यह बेवकूफ ट्राइब मेंबर् लोगे तो आपको से 100 रुपे का पड़ेगा अगर आप साल का ट्राइब मेंबर्शिप लोगे तो आपको पड़ेगा 399 रुपीज का बट उसमें भी उसके साथ आपको एक बैक फ्री मिलेगा जो की वर्थ 399 है तो हो गया ना फाइदे का सौधा तो बस फिर इसी के साथ वी ही हो तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं बज फिर तिल देन गुडबाए टेक केर